एक बार एक मास्टर जी ने भाई कोई मास्टर बेट यो दो पूरा ना वानियो क्योंकि भाणना मास्टर का बात मेरे उपर है एक बार एक मास्टर जी ने रिटार्मेंट के बाद नियू सोचया के साइड का बिजनस कर लूँ, साइड का धन्ना कर लूँ और साइड के बिजनस के चक्कर में जी मुर्गा फारम कर बेठया जितना पैसा गोर्मेंट ने दिया सारा का सारा फारम पर लगा दिया और खुद ने जो पैंसन मिले उस तर्ण खाम दोर नो कर रहा के लिए काम करन दे डेड़ साल होगे जी फारम चलते एक मुर्गी ने एक भी अंडा घुन दिया नाजदाना का करते लागन लागया एक दिन यू एक तांके तांके तांक घड़या होगया मास्टर ने बलाए हे मेरी मुर्गी माताओ बेबेओ भू आओ काकियो ताईयो किमिक वालो चरचर अंडा एक जोटा मार्जय मेरा करज़ा पड़ जिया दूसरा दिन भारम पर आया देख्या बड़ा चमतकार होया हर मुर्गी नीचे चार अंडे दरे और नोकरा नंञा साइड मेर्या बड़ा मेरा डेर साल मेरा ऑभ करम बीजह पड़ा पड़ गाëlा चरचरण ने दियता एक अंड़ा दिया सरम को निया ही आगे ते जुवान मिला के मास्ट जी तू इतना रोया गिडगीडाया इतनी मनत करी जाते तुरी लिया अजमे एक अंड़ा दे दिया नहीं गोर करके देख मैं तो मुर्गा हो यारे अब गोर करने वाली बात यह कि मैं तो राइटर हुझी थोड़ा सा रहने का यह आपका प्यार प्यार प्रेम है कि आथ ममाई के लिए के बोलना करे हूँ हाँ उसके बावजुद कोशिश करेंगे आपका एंटरटेन्मेंट करने का और आप लोगों की नौलिज के लिए बता दू यहां आते ही मैं पिछले दिनों नोईडा में एक प्रोग्राम खतर पहले भी आया था उस वक्त पबलिक से वादा करके गया था उतर प्रदेश की जनता से कि आपके उतर प्रदेश के उफर एक रागनी पका लिखेंगे या आपकी जो मेड़े में बैठक बनी हुई है पूरे कल्चर के साथ बड़ा सा हो का बड़ी सी खाट दुनिया की समते बड़ी खाटर समते बड़ा हो कवरी देखे हमने वहां बेठके आपके उतर प्रदेश के उफर में एक रागनी लिखी है और वो रागनी जब आप चाहेंगे तब सुना देंगे फिलाल माहूल नहीं है क्योंकि ये थोरी नाचकुदी के गरम करगी थोड़ा सोदा तो अभी मेडम पुजा के साथ एक गीद और उसके बाद जब दुबारा नमबर लगेगा आपके उतर प्रदेश के बारे में वो कुछ बोल के जाएंगे जो लिखा है और आसा नहीं उमीद नहीं बल की पुरा विश्वास है कि आपके कालजे के अंदर की बात बोलेंगे लेकिन उससे बहले मेडम पुजा